आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, question क्या है, write the main product in each. सभी में आपको मेन प्रोडक्ट लिखना है। तो सबसे पहले तो जो रिएक्टेंट दिए गए इनका आपको क्या होना चाहिए, फंक्शन पता होना चाहिए, सबसे पहला काम। तो तब जाके हम रिएक्शन कर पाएंगे, क्योंकि जो रिएजेंट दिए गए हैं हो सकता है ये कई नेम रिएक्शन के रिएजेंट दिए गए हों, तो आपको याद रखना है ये कौन सी नेम रिएक्शन हो रही है या रिएजेंट आ गए, इसका फंक्शन क्या है। तो पहला क्या है, C six H five N two C L, मतलब सी सिक्स एच फाइव आपका बेंजीन, बेंजीन पे आपका एन टू प्लस और सी एल माइनस, ठीक है। तो ये आपका रिएक्शन हो के किससे रिएक्शन कराने, एच थ्री पी ओ टू, तो ये क्या करता है, ठीक है, तो एच थ्री पी ओ टू करता क्या है कि जो एन टू सी एल है इसको गायब करके हाइड्रोजन लगा देता है, मतलब इसका आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोजन, तो जो पहले में मेन प्रोडक्ट बनेगा वो बेंजीन बनेगा, ठीक है। अब सेकंड की बात करें, ये पहला, सेकंड की बात करें कि एनिलीन के ऊपर बी आर टू एक्वस मतलब ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन करानी है। तो ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन कराने से क्या होता है, जो नाइट मतलब कि क्या होगा कि आपका ट्राई सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट बनेगा, ना कि मोनो सब्सटीट्यूटेड। अब बात करें जो एनिलीन है उस पर क्या है, nitrogen के ऊपर लोन पेयर, लोन पेयर होने की वजह से ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज कर देता है ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर। तो ऑर्थो पोजीशन, ऑर्थो पोजीशन और पैरा पोजीशन पर electron density increases, so it is ortho para directing, और आने वाला ग्रुप जो है वहीं पर आपका क्या होगा, सब्सटीट्यूशन होगा, मतलब इलेक्ट्रोफाइल आपका वहीं पर जुड़ेगा, मतलब कि आपका सब्सटीट्यूशन होगा। कहने का मतलब कि जो है आपका ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग, तो सभी ऑर्थो और पैरा पर आपका क्या हो जाएगा, बी आर मतलब इलेक्ट्रोफाइल आपका जुड़ जाएगा। तो यहाँ बी आर, यहाँ बी आर और यहाँ बी आर, तो ये हो जाएगा सेकंड वाले का मेन प्रोडक्ट। थर्ड वाले में आपको एक एमाइड दिया गया C H three C O N H two B R two in the presence of K H. अब समझो बात को, एमाइड की reaction B R two in the presence of K H, तो B R two plus K O H जो है अगर एमाइड दिया होता है तो ये कौन सा रिएजेंट है, Hofmann bromamide reagent. So it is Hofmann bromamide reaction. Hofmann bromamide reaction में होता क्या है, जो एमाइड है वो आपका R C O N H two कोई भी आर ले लो, ये एमाइड है, it is converted into amine, ये मेन फंडा। और जो रिएजेंट है वो आपका B R two in the presence of a base मतलब क्यू एच। तो इससे रिएक्शन कराने से हमको जो मेन प्रोडक्ट मिलता है अमीन मिलता है। तो इस आर की जगह पर आपका सी एच थ्री है, तो अमीन जो आपको मिलेगा थर्ड वाले में रिएक्शन कराने पे जो अमीन मिलेगा वो आपका C H three N H two, ये आपका अमीन बन, मतलब एमाइड से अमीन बनाना हॉफमैन ब्रोमाइड का रिएक्शन होता है। और ये जो B R two plus K H, ये हॉफमैन ब्रोमाइड रिएजेंट है, तो ये इसको क्या कर देगा, इसमें कन्वर्ट कर देगा। तो जो इसका जो मेन प्रोडक्ट हो जाएगा वो आपका C H three N H two हो जाएगा। तो ये आपके मेन प्रोडक्ट है फर्स्ट सेकंड थर्ड के। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।